आपके सामने जिस प्रत्याशी को इन्होंने खड़ा किया है, उनकी सभ्यता आप देखिए, अपने ही कार्यकर्ताओं के बारे में क्या कह रही हैं। उन्होंने 10 सालों में ऐसे काम किए हैं जो Congress पार्टी ने सचमुच 70 सालों से नहीं किए। ये कहते हैं ना कि Congress पार्टी ने 70 सालों में नहीं किया जो हमने 10 साल में किया, सच बात है। 10 सालों में इन्होंने अपनी पार्टी को इस दुनिया की सबसे अमीर पार्टी बना दी, दुनिया की सबसे अमीर पार्टी। Congress पार्टी 55 सालों से सत्ता में थी, कभी इस दुनिया की अमीर, सबसे अमीर पार्टी नहीं बन पाई, न किसी ने प्रयास किया उसे बनाने का। इन्होंने 10 सालों में वो काम कर लिया। इन्होंने ऐसे लोगों से चंदा लिया अपनी पार्टी को मजबूत बनाने के लिए कि आप पूछिए ही मत। हम सबको कोविड की वैक्सीन लगी, आज पता चल रहा है कि वैक्सीन के वजह से तमाम मौतें हो रही हैं। उस वैक्सीन को बनाने वाले से बावन करोड़ रुपए इन्होंने चंदा लिया। गुजरात में पुल गिरा, गुजरात में पुल गिरा, सैकड़ों लोग बह गए, उस पुल बनाने वाली कंपनी से इन्होंने चंदा लिया। जिन पे छापे मारे थे उनसे चंदा लिया, जिन पे मुकदमे डाले थे उनसे चंदा लिया, मुकदमे ठंडे बस्ते में डाल दिए, छापे बंद हो गए। ये है इनकी ईमानदारी और ये है इनकी सभ्यता। और आज आपको सब कुछ दिख रहा है। आपके सामने जिस प्रत्याशी को इन्होंने खड़ा किया है उनकी सभ्यता आप देखिए, अपने ही कार्यकर्ताओं के बारे में क्या कह रही हैं। तो देखिए, आपके सामने एक बड़ा निर्णय है। एक तरफ एक सभ्य राजनीति, एक सच्ची राजनीति, जिसके मंत्री, मुख्यमंत्री, नेता सब आपके सामने संकट के समय भी आते हैं, दुख के समय भी आते हैं और तमाम आपके लिए विकास के कार्य करने की बात करते हैं और वो कार्य करके दिखाते हैं। आपको वादा करते हैं चुनाव में, उस वादे को पूरे करने का काम जैसे ही सरकार बनती है शुरू हो जाता है। और दूसरी तरफ एक असभ्य राजनीति, जो सिर्फ हल्की हल्की बातों वाली राजनीति है, जिनके नेता आपके सामने आकर अजीब अजीब से बातें करते हैं कि भैंस चुराई जाएगी आपकी, कि आपके मंगलसूत्र चुराए जाएंगे। सबसे बड़े नेता हैं देश के, पंडित नेहरू जैसे लोगों ने वो पद संभाला, लाल बहादुर शास्त्री जी, इंदिरा जी, राजीव जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी, इन सब ने ये पद संभाला। किसी ने ऐसी असभ्य बातें नहीं की, किसी ने उस पद की गरिमा को न देखते हुए पद का स्तर इतना नहीं गिराया जितना आज गिर रहा है। तो ये आपके सामने एक बड़ा निर्णय है। सिर्फ आप हिमाचल का अपना भविष्य नहीं तय कर रहे हैं, आप पूरे देश का भविष्य तय कर रहे हैं।